आप सबों को आज रक्षाबंधन की बहुत बहुत शुभकामनाएँ तथा आप लोगों का हमें सहयोग मिल रहा है, इसके लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद। आज हम लोग इस पावन रक्षाबंधन के अवसर पर अपने भारत को भ्रष्टाचार से रक्षा दिलाने का प्रण अवश्य लें और इसमें rti का एक महत्वपूर्ण योगदान है। सूचना का अधिकार का अधिनियम 2005 हमारे देश में लागू है और यह भ्रष्टाचार से देश की रक्षा कराने में एक कारगर हथियार के रूप में प्रयोग कर हम लोग भारत को भ्रष्टाचार से मुक्ति दिला सकते हैं। इसलिए आज हम जानेंगे कि यदि आपने सूचना आयोग में यदि धारा 18 के तहत शिकायतवाद दायर किया है तो सूचना आयोग से आवेदक को, शिकायतकर्ता को आने वाली समस्या कौन-कौन सी होती है, इसके बारे में सुनवाई के पहले अवश्य ले लें, जिससे हमें शिकायतवाद की सुनवाई करने में आसानी हो सके। चलिए, जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर लें तथा इसे इतना शेयर करें कि हर किसी नागरिक को इसकी जानकारी हो सके। हर rti कार्यकर्ता आवेदक इसको अच्छी तरह समझकर सुनवाई से पहले इसकी जानकारी अच्छी तरह ले सकें, जिससे हमें सुनवाई में भी आसानी होगी तथा अपना पक्ष हम लोग ठीक से रखकर जिस पर हम लोग शिकायत बात दायर किए हैं उस पर आर्थिक दंड या विभागीय कार्रवाई या जो भी नियमानुसार कार्रवाई होगी उसे करवा सकेंगे। तो चलिए हम लोग जानेंगे कि कौन सी समस्याएँ शिकायतकर्ता को हो जाया करती है। सत्यमेव जयते, सूचना का अधिकार अधिनियम 2005, राइट टू इंफॉर्मेशन, सूचना आयोग के सूचना आयोग सॉरी यहाँ से होना चाहिए से हम आम आवेदक को शिकायतवाद के अंतर्गत आने वाली समस्याएँ क्या-क्या होती है, यह मैं आप लोगों को पाँच पॉइंट में यहाँ बताने जा रहा हूँ और पांचों पॉइंट अति महत्वपूर्ण है, इसलिए आप लोग इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरा अवश्य देखेंगे। पहला है, यदि आपने rti act 2005 की धारा 18 के तहत शिकायतवाद दायर किया है तो सूचना आयोग द्वारा आपसे लोक सूचना पदाधिकारी पीआईओ या जन सूचना पदाधिकारी का नाम, जो रियल में उनका नाम हो, जैसे संजय कुमार सिंह, दीपक कुमार सिंह, जो भी हो, उस नाम भी पूछा जाता है और पता भी पूछा जाता है पिन कोड सहित।
पता लगा के रखना पड़ेगा। इसलिए जहाँ भी आप rti जिस भी कार्यालय को लगाएं तो कोशिश करें कि उस लोक सूचना पदाधिकारी का नाम भी क्या है और वह किस पद पर हैं। दूसरा है, यदि लोक सूचना पदाधिकारी का स्थानांतरण हो गया है तो उसका वर्तमान पता, पदनाम, पूरा पता, पिन कोड सहित आपको ही बताना पड़ेगा। यह एक समस्या हम लोगों को हो जाया करती है कि प्रायः दूसरी अपील या शिकायत बात करने में वर्षों का समय लग जाता है और इस बीच तत्कालीन लोक सूचना पदाधिकारी का स्थानांतरण हो जाता है या वे सेवा काल समाप्त, उनका सेवा काल समाप्त हो जाया करता है। तो इसमें हम लोगों को एक बड़ी समस्या हो जाती है कि उसका स्थानांतरण कहाँ हुआ है, उसका क्या पता हुआ, उसका वर्तमान पद क्या है। यदि उनका प्रमोशन हो गया तो वो पद का नाम देना पड़ता है। यह भी हम शिकायतकर्ता को एक समस्या हो गई है। लेकिन यहाँ सूचना आयोग के द्वारा कुछ लगता है मनमानी की जाती है। यह तो विभाग से पूछना चाहिए कि आपके लोक सूचना पदाधिकारी अभी कहाँ गए, या उनसे भी पूछा जाए और आवेदक को भी सूचित कर दिया जाए। लेकिन मैंने कल एक सुनवाई की सूचना आयोग में, इस कारण मैंने कल वीडियो नहीं डाल पाया था, जिसमें मुझे ही बताया गया कि नहीं, वह आपको ही बताना है कि उनका वर्तमान पता क्या है, उनका क्या नाम है, जिसके खिलाफ आपने शिकायत बात किया है। यदि वो सेवा काल समाप्त कर चुके हैं तो उनका घर का भी पूरा पता आपको ही बताना होगा। तीसरा, यदि लोक सूचना पदाधिकारी का सेवा काल पूरा हो गया है तो उसके घर का पूरा पता पिन कोड सहित आपको ही बताना पड़ेगा। यह कुछ कठिन सा या नियमानुसार मुझे नहीं लगता है, लेकिन बिहार राज्य के मुख्य आयुक्त द्वारा ऐसा मुझे दिनांक दस आठ दो हज़ार बाईस की सुनवाई में बताया गया। चौथा, ऐसी स्थिति में मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि यदि आपने धारा 18 के तहत शिकायतवाद दायर किया है तो आपको तत्कालीन लोक सूचना पदाधिकारी का नाम, पदनाम, वर्तमान पता अवश्य सुनवाई के पहले पता करके रखना पड़ेगा। यदि सेवा समाप्त हो गया है तो उसके घर का पूरा पता पिन कोड सहित बताना होगा।
तो चलिए अब हम लोग पाँचवें पॉइंट में जानेंगे कि उनका वर्तमान पद, उनका वर्तमान पता या वे सेवा काल समाप्त कर चुके हैं तो उनका घर का पता किस प्रकार हम लोग ऊपर कर सकते हैं, किस प्रकार जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। पांचवा में अब मैं आपको कहना चाहता हूँ कि इसका वर्तमान पता जानने के लिए हमें क्या करना चाहिए जिससे आपको उनका वर्तमान पता या घर का पता की जानकारी हो सके। तो इसके लिए हमें वर्तमान लोक सूचना पदाधिकारी को rti लगाकर उससे वर्तमान पता पूछ सकते हैं या उसके सेवा पुस्तिका सर्विस बुक की मांग कर सकते हैं, जो हमें सूचना आयोग में सुनवाई के पहले कर लेना चाहिए था। यदि उनके बारे में हम लोगों को जानकारी प्राप्त करनी है, सच्ची जानकारी लेनी है, तो हमें rti के ही माध्यम से अभी जो लोक सूचना पदाधिकारी हैं उसे suchna ka adhikar adhiniyam 2005 का प्रपत्र को भरकर उनसे उनका वर्तमान पता, पदस्थापना या उनके घर के बारे में या उनके सर्विस बुक के बारे में मांग कर सकते हैं, या उनसे वरिष्ठ जो पदाधिकारी हैं उन्हें rti लगाकर आप उनके सर्विस बुक की छाया प्रति की मांग करें, जिसमें उनका स्थानांतरण और घर का पूरा पता मिल जाएगा। इसलिए हम लोगों को इसकी जानकारी पहले ही ले लेनी चाहिए। जय हिंद।